दोस्तों, आज की डेट में secnd hand phone खरीदना एक बहुत बड़ा ट्रेंड बन चुका है। अच्छा, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो मुसीबत में खरीदते हैं क्योंकि उनके पास पैसा नहीं होता, तो कोई ऑप्शंस नहीं है, बजट नहीं है, तो जाहिर सी बात है कि उन्हें secnd hand phone ही खरीदना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो दोस्तों शौकीन खरीदते हैं, यानी उन्हें शौक है secnd hand phone खरीदना, क्योंकि उनका ये कहना है कि हमें एक अच्छा phone कम बजट में मिल जाता है और एक अच्छा phone क्वालिटीदार मिल जाता है। जब हम इसे रीसेल करते हैं तो हमें अच्छी वैल्यू भी मिल जाती है, हमें यहाँ पे कोई लॉस नहीं होता। तो ये सही बात है, अगर आपको एक अच्छा phone कम बजट में मिल रहा है जाहिर सी बात है आपको खरीद लेना चाहिए, यहाँ पे कोई बुराई नहीं है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे phone होते हैं जिनकी वारंटी भी मिल जाती है। लेकिन दोस्तों, क्या आपने कभी ये सोचा है कि secnd hand phone खरीदने से पहले आपको किन किन मुसीबतों का सामना करना पड़ सकता है? बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम है जिनके बारे में आपको नहीं पता। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो समझते हैं कि मेरे पास बिल डब्बा चार्जर मिल गया और हमें कोई दिक्कत नहीं है, हम बच सकते हैं। नहीं, यहाँ पर आपको बिल बॉक्स चार्जर सब कुछ होने के अलावा भी आप बहुत बड़ी मुसीबत में फंस सकते हैं। कैसे? मैं आपको इस video में पाँच से छः फैक्ट बताने वाला हूँ जिनको सुनकर देखकर आप दंग रह जाएंगे। मतलब बहुत सारी ऐसी बातें दोस्तों मैं बताने वाला हूँ। यूट्यूब में आपने बहुत सारी ऐसी video देखी होंगी कि secnd hand phone आप चार सौ रुपये में ले जाइए, दस हज़ार में आईफोन 11 प्रो मैक्स ले जाइए, आपको एस ट्वेंटी दे रहे हैं दोस्तों आठ हज़ार में। बहुत सारे प्रीमियम सेगमेंट के phone आपको सस्ते सस्ते दामों में दिखाते हैं, लेकिन क्या आपको कभी ये बताते हैं दोस्तों उन phone की सच्चाई क्या है, कैसे आते हैं phone, कहाँ से आते हैं? कभी ये आपने सोचा है? वो सिर्फ बिल आपको देते, phone देते हैं और एक ऐसे नॉर्मली कोई कागज़ में लिख के दे देंगे, ले जाओ। बहुत बड़ी मुसीबत में फंस जाओगे दोस्तों। इन चीज़ों का आपको ध्यान देना पड़ेगा। मैं आपको बताने वाला हूँ, ध्यान से देख लो, और मैं आपको ट्रू बताने वाला हूँ क्योंकि यूट्यूब पे मैंने बहुत सर्च किया, किसी ने भी ये नहीं बताया कि phone खरीदने से पहले किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। दोस्तों, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो देख कर video बनाते हैं। मैं आपको जो बता रहा हूँ एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, ताकि आपको पर कभी कोई ऐसी प्रॉब्लम ना आए और हमेशा आप अलर्ट रहिए। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित कुमार और आज की video शुरू करते हैं। नंबर वन दोस्तों, secnd hand phone जब भी आप खरीदने के लिए सोच रहे हो, आपके दिमाग में जब भी आता है कि नहीं हमें secnd hand phone खरीदना चाहिए, तो सबसे पहले आपके माइंड में यह आना चाहिए कि जो phone खरीद रहे हो अपने नियर बाई शॉप से खरीदें। रीजन क्या है दोस्तों, अगर आप उस phone को खरीद रहे हो, बाई चांस कोई प्रॉब्लम ही आ गई, क्योंकि उसकी वारंटी गारंटी तो होती नहीं, तो उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन तो कम से कम निकल आता है। आप नियर बाई शॉप पे जाएंगे, वहाँ पे उसे चेक करा सकते हैं और बाई चांस ऐसी कोई मेजर प्रॉब्लम आ सकती है तो हो सकता है phone चेंज भी हो जाए, उसके पैसे भी वापस हो सकते हैं। तो आपको ये ध्यान देना है, जब भी phone खरीदे नियर बाई शॉप से खरीदे। नंबर दो, यहाँ पर आपको ये ध्यान देना है कि दोस्तों जो phone खरीद रहे हो उस phone का बिल बॉक्स, ओरिजिनल चार्जर, ये सब कुछ है, अगर है तभी आप phone खरीदें। अगर इसका नहीं है कुछ भी तो आपको क्या करना है, जो शॉप ओनर है उसके विजिटिंग कार्ड या उसके स्टैम्प पेपर पर आप लिखवा लें, स्टैम्प लगवा लें कि इस डेट को मैंने phone ख़रीदा है, इससे पहले की सारी जिम्मेदारी शॉप ओनर की है, इसके बाद की सारी जिम्मेदारी हमारी है। तो इससे आप कोई प्रॉब्लम में नहीं आएंगे क्योंकि आपके पास ये सबूत होगा कि मैंने ये phone वहाँ से ख़रीदा है।
नंबर तीन, आपके पास बिल बॉक्स डब्बा चार्जर होने के बावजूद भी क्या ये phone जेन्युइन है? नहीं। आपको मैं यहाँ पे साफ शब्दों में बताता हूँ कि दोस्तों बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो phone खरीदते हैं और सडनली उनका phone चोरी हो जाता है, स्नैचिंग हो जाता है, यानी बहुत कहीं रास्ते में खींच खाच हो गया और phone गुम हो गया। और बाई चांस बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो phone खरीदते हैं, ऑटो वगैरह या कैब वगैरह में जाते हैं और उनके phone वहीं रह जाते हैं। तो क्या करते हैं वो लोग दोस्तों, थाने में जाकर कंप्लेन करते हैं और वो कंप्लेन क्या होती है कि वो जाकर जो इनका क्राइम ब्रांच जो भी होता है वहाँ पर इस ई एम आई नंबर को ट्रैक किया जाता है। बहुत सारे दिन तो नहीं भी मिलता है, लेकिन जब भी वो ई एम आई नंबर ट्रैक होगा और अगर आप उस दायरे में आ सकते हैं तो आप फंस जाओगे। वहाँ पर आपको बहुत बड़ा फ़ाइन भी देना पड़ सकता है, आपको जेल भी हो सकती है। कम से कम पाँच से दस हज़ार का फ़ाइन यहाँ पे होता, थोड़ा बहुत नहीं, हज़ार दो हज़ार का। और दूसरी चीज़, अगर आपके पास वो phone है और आपने कह दिया कि भैया मैंने उस शॉप से ख़रीदा है, अगर आपके पास उस कार्ड का विजिटिंग कार्ड नहीं है तो कैसे आप वहाँ पे प्रूव कर सकते हो? वो कहेंगे कि भैया मेरे यहाँ से phone उन्होंने ख़रीदा नहीं, सीधा तो आप फंस गए। इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। नंबर चार, यहाँ पर आपको ये ध्यान देना है कि दोस्तों जो आपने phone ख़रीदा है उस phone का जो ई एम आई नंबर है आपके बॉक्स से मैच कर रहा है, आपके पास जो बिल है उससे मैच कर रहे हैं। अगर वो तीनों मैच कर रहे हैं तभी आप उसको लें। कई बार ऐसा होता है दोस्तों, बिल में कुछ और लिखा होता है, बॉक्स कुछ और होता है, और कई बार ऐसा होता है कि बॉक्स और बिल सेम होता है लेकिन phone का जो ई एम आई नंबर होता है कुछ और होता है। तो यहाँ पर आपको ये पॉइंट जरूर याद रखना है। नंबर फाइव, जब भी आप phone खरीदें आपको ये जरूर ध्यान रखना है कि दोस्तों जो आप phone परचेस कर रहे हो वो phone लॉन्च कब हुआ था, उस phone की लॉन्चिंग हुई थी, उसका प्राइस क्या था। इससे आपको ये पता लग जाएगा कि दोस्तों आज के डेट में उसकी क्या वैल्यू होने वाली है। सपोज करो आपका phone दस हज़ार में लॉन्च हुआ था डेढ़ साल पहले, और डेढ़ साल बाद आप उसे खरीद रहे हो और उस उस phone की वैल्यू आपको लग रही है आठ हज़ार, जो बेच रहा है वो आठ हज़ार रुपये मांग रहा है आपसे, क्या वो जेन्युइन है? नहीं, यहाँ पर उस phone के आठ हज़ार वैल्यू बिल्कुल नहीं है। दूसरी चीज़ आपको उस phone में ये भी चेक करना है कि उस phone की डिस्प्ले ओरिजिनल है। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनको पता नहीं, सिर्फ पैसे देते हैं और क्या करते हैं, ले लेते हैं। वहाँ पर आपको ये भी ध्यान देना है कि दोस्तों उस phone का जो जैक है चार्जिंग का वो प्रॉपर ओरिजिनल है, ठीक है, चार्ज कर रहा है, वो कर रहा है। ईयरफोन जैक में आपको ईयरफोन लगा के चेक करना है कि वॉइस बढ़िया आ रही है, ईयरफोन बराबर कनेक्ट कर रहा है। तीसरी चीज़ यहाँ पर आपको ये भी याद रखना है कि दोस्तों उस phone में यूट्यूब चलाकर देखिए उसका साउंड फटा तो नहीं है, स्पीकर फटे तो नहीं है, मतलब प्रॉपर वो कर रहे हैं, अच्छी आवाज़ आ रही है नहीं आ रही। तो इन सभी चीज़ों को आपको जरूर ध्यान रखना है। बैक पैनल वगैरह देखना है, कैमरा चेक कर लीजिए कि इसकी फ़ोटो अच्छी आ रही है, सारे फंक्शन जो फीचर्स हैं कैमरे के वो प्रॉपर वर्क कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं। उसके बाद आप उस phone के प्राइस डिसाइड कीजिए।
आपको मैंने जैसे कि बता दिया, आप लॉन्चिंग देख लीजिए और आज डेढ़ साल यूज होने के बाद उसको देख लीजिए। इन दोनों से जब आपको कंपैरिजन करेंगे तो वहाँ से आपको ये पता लग जाएगा कि इस phone की प्राइस क्या है। पॉइंट नंबर सिक्स, जब भी आप phone खरीदे, जैसे कि मैंने आपको बताया शॉप से खरीदें, किसी राहगीर से phone कभी मत खरीदिएगा। अगर वो आपका जानकार है, आपको अच्छे से जानता है, तब आप उससे खरीद लीजिए। यानी आप रास्ते में चलते चलते, ट्रेन में, बस में, गाड़ी में कभी भी phone मत खरीदिएगा, बहुत बड़ी मुसीबत में फंस सकते हो सब कुछ होने के बावजूद। इसके बारे में मैं एक वीडियो लाने वाला हूं दोस्तों। मेरे पास कम से कम दो साल से कई सारे ऐसे लोग आए हुए हैं जो बहुत बड़ी मुसीबत में फंस चुके हैं और पंद्रह पंद्रह सोलह सोलह हज़ार के phone यूं ही मतलब दो सौ रुपये के phone के भाव के खरीद लिए और उनको पता तक नहीं चला। बाद में आया दोस्तों, सर पर हाथ धर के पीटने लगे कि क्या करूं, मेरे दस हज़ार पंद्रह हज़ार रुपये चले गए। इस वीडियो में अगर आपको बताता तो वीडियो लंबी हो जाती और आपको मज़ा भी नहीं आता, इसलिए मैं इसकी एक स्पेशल वीडियो लाने वाला हूं जिसको सुनकर देखकर दंग रह जाएंगे। तो ये थे हमारे दोस्तों कुछ पाँच से छः फैक्ट्स। आपको कैसे लगे वीडियो? अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो जाइए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, video को शेयर कीजिए और अपने दोस्तों को भी ज़रूर से शेयर कीजिए और बोलिए कि video को लाइक कर दें और सब्सक्राइब कर दें। फिर से मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। और इस चैनल पर आपको जेन्युइन कंटेंट और रियल नॉलेजेबल वीडियो मिलती रहेंगी। फिर से मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।